विधान सभा में उपनेता प्रतिपक्ष राजिंदर राठोर ने चुरू में पुलिस कस्रेडी में हुई मौत पर गुस्सा जाहिर किया उन्होंने कहा कि चुरू में इस तरह की दूसरी घटना है नेमिचंद को बिना किसी कारण के ही 6 महिने पुराने मामले में उठाया गया और उसी परिवार की दूसरी महिला के साथ अन्याय हुआ वहीराठोर ने संथ शिवदास की मौत पर कहा कि एक संथ तसकरों के खिलाफ आवाज उठाता है और इसके बाद तसकरों से परिशान होकर संथ को आत्मात्या करनी पड़ती है इससे पुलिस की प्रती लोगों का गुसा इसकदर बड़ा है कि समन तामील कराने गए एक सिपाही को लोगों ने पीट-पीट कर मार दिया पूरे प्रदेश में कानुन विवस्था की जरजरता की वज़े से राजसान अब देश भर में कोख्यात हो चुका है लहावट के अंदर उस संत को आतम हत्या करने पड़ती है सिवदास महराज को इससे बड़ी बात कुछ हो नहीं सकती पुलिस के परती लोगों का अक्रोस इस खदर पहुंच गया कि तामील कराने गए एक हेड कांस्टरबल अब्दुल गनी को पीट-पीट कर लोगों निमार ढाला मैं समझता हूँ राजिस्तान का ये समय है पूरे देश में कानून विवस्टा की जरजरता के कार्ण से विख्यात हो रहा है